हेलो साथियों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल SR JAJORIYA पर स्वागत है। हम डिस्कस कर रहे हैं एडवांस इंग्लिश स्ट्रक्चर, किस प्रकार से हिंदी के sentence को इंग्लिश में कन्वर्ट किया जाता है, जो कि स्पोकन इंग्लिश के सेंस में और डेली यूजेज के रूप में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज का हमारा टॉपिक है चाहे कुछ भी हो या कुछ भी हो। आप हिंदी में दिन में कई बार जो इस प्रकार के sentence use करते हो, चाहे कुछ भी हो, तो इसको आप इंग्लिश में लिखोगे whatever may happen. बस यहीं से आपका sentence बन गया। अगर आप इसको यूज करते हो तो समझ लीजिए कि आप भी अपने आप में एक स्मार्ट कहलाओगे। चाहे कुछ भी हो तुम यहाँ नहीं रह सकते, इस तरह के sentence आप डेली बहुत सारे यूज करते हो। चाहे कुछ भी हो मैं यहाँ नहीं रह सकता, मैं यहाँ एक मिनट भी नहीं रुक सकता, इस तरह के सेंस में इनका यूज किया जाता है। तो चाहे कुछ भी हो, इसके लिए आप लिखोगे whatever may happen, तुम यहाँ नहीं रह सकते। तो इसको tense के अकॉर्डिंग ऐसे कैसे बना दो, तो यू कांट लिव हियर, ठीक है। Whatever may happen you can't live here, तुम यहाँ नहीं रह सकते। चाहे कुछ भी हो मैं अपना सिद्धांत नहीं बदल सकता। बहुत सारे लोग होते हैं जो अपने सिद्धांत पे चलते हैं, वो अपने आप को नहीं बदल सकते, तो वो अड़िंग है तो अड़िंग है। तो इसी सेंस में चाहे कुछ भी हो मैं अपना सिद्धांत नहीं बदल सकता। तो कुछ, चाहे कुछ भी हो को आप क्या लिखोगे, whatever may happen, और मैं अपना सिद्धांत नहीं बदल सकता, I can't change my principle. चाहे कुछ भी हो मैं रिश्वत नहीं ले सकता। बहुत सारे ऑफिसर्स हमारे ऐसे होते हैं जो ईमानदार होते हैं और वो कहते यही है कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं रिश्वत नहीं ले सकता। इसको आप चेंज करोगे, कैसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करोगे, whatever may happen I can't take bribe. Take bribe का मतलब होता है रिश्वत लेना, लेकिन आई कांट टेक ब्राइब यानी मैं रिश्वत नहीं ले सकता। देखिए बहुत ही सिंपल है, आपको इंटरेस्ट आया होगा। अब आपके लिए होमवर्क है, चाहे कुछ भी हो मैं ये चैनल नहीं छोड़ सकता। चाहे कुछ भी है, चाहे कुछ भी हो वह बदला जरूर लेगा। कई बार आप कहते हो ना चाहे कुछ भी हो जाए मैं बदला जरूर लूंगा, तो बदला लेने को टेक रेवेंज बोलते हैं, आप ये ध्यान रखिएगा इसके जब ट्रांसलेशन करो। चाहे कुछ भी हो हम आपको नहीं भूल सकते, यानी बिल्कुल नहीं भूल सकते। फॉरगेट यहाँ यूज करोगे आप, चाहे कुछ भी हो जाओ मैं आपको नहीं भूल सकता या हम आपको नहीं भूल सकते। इस तरह के आप डेली जो है लाइफ में यूज करते हो sentence. उम्मीद है आपको वीडियो ये पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए आपका अपना चैनल SR JAJORIYA। धन्यवाद।